hello friends, गर्मियों के इन दिनों में कुछ भी स्पेशल सा बनाने की इच्छा नहीं होती और बच्चों की डिमांड हमेशा कुछ स्पेशल खाने की होती है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार सरल सी रेसिपी लाई हूँ। बहुत मज़े की झटपट बनती है। आपको किचन में खड़े होकर इसे बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप देखिएगा आगे कितनी कमाल की बनती है और बहुत हेल्दी भी है और सभी को बहुत पसंद भी आएगी। तो रेसिपी को बनाने के लिए 1 कप बारीक वाली सूजी ले लें। अगर मोटी सूजी है तो उसे मिक्सी के जार में डालकर पीस लीजिए। इसमें डालेंगे आधा कप ताज़ी दही और आधा कप पानी डालेंगे और आधा कप के अलावा 2 टेबलस्पून पानी इसमें और डलेगा। हो सकता है कि आपका पानी थोड़ा कम ज़्यादा लगे, कई बार सूजी कम ज़्यादा पानी ले सकती है। तो अच्छे से मिला दीजिए तीनों चीज़ों को, यानी कि पानी, दही और सूजी को अच्छे से मिला लें। अगर मोटी सूजी है तो मिक्सी में जार में डालकर उसे पीस लीजिएगा। अब ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट करा लेंगे। बिल्कुल ऐसे ही छोड़ दें इसे, परफेक्ट बना है ये। तो घर में रखे सामान से भी ये बनेगी और फटाफट बनती है। अब ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए रखा मैंने। अब एक कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा तेल। इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच के करीब तेल डाला पहले मैंने, उसमें डाला आधा चम्मच ज़ीरा और छोटा सा प्याज है जिसको स्लाइस में कट करके डाला है, और एक छोटी सी गाजर है जिसे हम ग्रेट करके डालेंगे, यानी कि कद्दूकस करके डालेंगे, और आधा स्लाइस्ड कैबेज यानी कि पत्ता गोभी को बारीक बारीक लंबा लंबा काट के डालेंगे, और आधा शिमला मिर्ची है जिसको लंबा लंबा काट के मैंने डाला है। अब इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। तो जैसे जैसे मैं बना रही हूँ बिल्कुल ऐसे बनाना, मिनटों में बनती है। तो बस इस मसाले को 2-3 मिनट भूनेंगे। उसके बाद डालेंगे आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, 1/4 चम्मच गरम मसाला, 1/4 चम्मच हल्दी का पाउडर, 1/4 चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच के करीब ड्राई मैंगो पाउडर या फिर चाट मसाला भी आप डाल सकती हैं, और नमक स्वाद के हिसाब से। तो सारी चीज़ों को डालें और लो फ्लेम पर इन्हें भून लें। क्रंची सी सब्जियां रखनी है, इस बात का ध्यान रखें। इन्हें ज़्यादा मैशी नहीं बनाना है, यानी कि ज़्यादा नहीं पकाना है। तो हमारी सब्जियां तैयार हो गई है। अब ये जो हमारा बैटर है ये भी 10 मिनट में फूल गया है, थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब इसमें 2 टेबलस्पून पानी मैंने और डाला है, नमक स्वाद के हिसाब से डालेंगे, और आधा छोटा चम्मच इसमें डालेंगे मीठा सोडा। अगर मीठा सोडा नहीं है तो आप यहाँ पर इनो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जो रेगुलर फ्लेवर होता है ना इनो का, वो इसमें आप डाल सकती हैं, और थोड़ा सा पानी मिलाकर अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। तो यहाँ पर ये मैंने डाला है मीठा सोडा। मीठा सोडा डालने के बाद थोड़ा सा पानी ज़रूर डालें ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए इस बैटर में। अगर अच्छे से मिक्स नहीं हुआ तो साबुन जैसा फ्लेवर इसमें आ सकता है। तो मीठा सोडा घर में ना हो तो इनो का इस्तेमाल कर सकती हैं आप, और अच्छे से इसे मिला दें। तो बस फटाफट से ये बैटर भी हमारा तैयार हो गया, एकदम परफेक्ट है। और अब एक कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा तेल, 2-4 बूंद तेल ही इसमें डलेगा। और भारी बॉटम की जो कढ़ाई होती है ना वो लीजिएगा, हैवी पैंदे की जो कढ़ाई है वो लेनी है। अब इस बैटर को देखिए मैं कैसे पोर कर रही हूँ। तो थोड़ा सा 2-4 बूंद तेल डालना है, धीमी आंच रखनी है और इस बैटर को ऐसे फैला देना है। अब जो सब्जियाँ हमने पका के रखी हैं, ध्यान दें सब्जियाँ ओवर कुक नहीं करनी है, क्रंची रखनी है। अब बैटर मैंने फैलाया, उसके ऊपर ये सब्जियाँ अच्छे से फैला दी है और अच्छे से ऊपर में भी बैटर को फैला देंगे और कवर करके 2-3 मिनट पका लेंगे, या फिर तब तक जब तक कि ऊपर का पार्ट जो है ड्राई ना हो जाए। उसके बाद ऊपर में थोड़ा सा तेल घी डालें आप और इसे फ्लिप करें और दोनों तरफ से 4 से 5 मिनट में पक जाएगा।
तो दोनों तरफ से जब ये ड्राई दिखे आपको, अच्छे से पक जाए, तब आप इसे बाहर निकाल लीजिएगा। तो बस सारा नाश्ता आपको ऐसे ही बनाना है। तो सूजी का बहुत हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है कुछ ही मिनटों में। तो वापस से बनाने के लिए थोड़ा सा घी तेल लगा ले। बैटर को देखिए, बैटर को डालने के बाद चम्मच से नहीं फैलाना है, अपने आप ही फैलेगा बैटर। और सब्जी इवनली फैलानी है पूरे बैटर के ऊपर। तो ज़्यादा बड़े बड़े इन्हें ना बनाए, छोटे छोटे बनाइएगा। जितना बैटर अपने आप फैलता है फैलने दे उसे। सब्जी डाले, ऊपर से बैटर को पोर करिएगा तो बहुत हेल्दी से सैंडविच ये बनकर तैयार होते हैं कुछ ही मिनटों में। दोनों तरफ से दबा दबा कर इसको 4 से 5 मिनट पकाना है धीमी आंच पर। तो ये बनकर तैयार हैं, बहुत टेस्टी बने हैं, बहुत स्वादिष्ट बने हैं। अब देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितने बढ़िया ये बने हैं। बच्चे वैसे सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते, तो जब आप इस तरीके से उन्हें नाश्ता बनाकर देंगे ना तो वो बार बार आपसे बनवाएंगे। और क्विक सी ये रेसिपी है नाश्ते की, फटाफट बन जाती है और बहुत मज़े की बनती है। तो ये हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। तो इन गर्मी के दिनों में अगर कुछ खाने का मन करे अलग सा, तब आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगी। सब्जियों का जो चुनाव है आप अपनी पसंद से कर सकते हैं। जो भी सब्जियां आपको पसंद हो वो इसमें कम ज़्यादा आप डाल सकती हैं। आलू का इस्तेमाल भी कर सकती है, पनीर का कर सकती हैं, बीन्स भी डाल सकती है, स्वीट कॉर्न भी डाल सकती है। जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो वो आप इसमें ऐड करके ये हेल्दी टेस्टी मज़े का नाश्ता बना सकती है। तो बस सारा नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा टमाटो केचप के साथ। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आप मुझे इंस्टा फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं।